नमस्कार दोस्तों, मैं सुभाष शर्मा चंडीगढ़ से लाल किताब के ज्ञान में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक बहुत ही बढ़िया जानकारी लेकर आया हूं, जिसे हम कहते हैं एक तीर से दो निशाने, यानी कि आपके एक सिर्फ ये टुकड़ा पहनने से दो दो उपाय हो जाएंगे। तो दोस्तों, जब भी हमारी कुंडली में कहीं पर भी बृहस्पति, मंगल और चंद्र की कहीं से खराबियां आ रही हो तो जीवन हर तरह से परेशानियों में आ जाता है, क्योंकि यही शुभ ग्रह की कैटेगरी में आते हैं। और हमारी जब कुंडली में शुभ ग्रह ही खराब हो जाएं तो हमारे जीवन में शुभ चीज़ें नहीं होती हैं, अशुभ चीज़ों का जो एक नंबर है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और ये अशुभ यानी कि गलत गतिविधियां हमारी लाइफ में होने लगती हैं, चाहे वो नुकसान हो, चाहे घाटे हो, चाहे पैसे की प्रॉब्लम हो, चाहे बीमारियां हो, चाहे एक्सीडेंट हो, कुछ भी हो, जो अशुभ चीज़ें हैं वो हमारी लाइफ में उनका इजाफा होना शुरू हो जाता है। और यही कारण होता है जब हमारी कुंडली में शुभ ग्रह कहीं से मंदे हो जाते हैं। अगर हम मंगल की बात करें तो मंगल बध का उपाय किया जाता है, बृहस्पति की बात करें तो सोने का उपाय किया जाता है, चंद्र की बात करें तो चांदी से उपाय किया जाता है। अब इन सब के उपाय करने से पहले हमें ये देखना है कि क्या एक्चुअल में हमें ये उपाय करने की ज़रूरत है। और उस उपाय को करने से पहले आप समझो कि अगर आपकी कुंडली में ये ज़रूरत है कि आप सोना और चांदी दोनों मिलाकर एक साथ ऐसे टुकड़े को पहने, तो उससे पहले आपको ये समझना है कि आपकी कुंडली में क्या ऐसे हालात हैं कि जिसके लिए आपको सोना और चांदी दोनों एक साथ मिलाकर पहनने की ज़रूरत है। तो दोस्तों, अगर हम बृहस्पति की बात करें, बृहस्पति के खाने खाना नंबर दो, पाँच, नौ और बारह माने जाते हैं। अगर ऐसे ही हालात में, जैसे कि आपकी कुंडली में अगर कहीं पर भी खाना नंबर दो, पाँच या नौ या बारह में कहीं पर भी बृहस्पति के दुश्मन जैसे कि बुध या राहु या शुक्र आ जाते हैं, तब इस केस में बृहस्पति की फलों को यहाँ पर नुकसान पहुँचता है, यानी कि बृहस्पति आपके जीवन में कहीं पर बृहस्पति संबंधित चीज़ें आपके जीवन में नेगेटिव होनी शुरू हो जाती हैं। आपके जीवन में एक किस्मत भाग्य का साथ देना कहीं पर भी पिछड़ता जाता है। अगर हम चंद्र की बात करें, चंद्र का खाना नंबर चार, यहाँ पर कहीं पर अगर आपकी कुंडली में राहु या केतु या फिर शुक्र वगैरह आ जाते हैं तो चंद्र के फलों में नुकसान शुरू हो जाते हैं। आपकी मेंटल, आपकी हेल्थ, आपकी फाइनेंशियल स्टेबिलिटी में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम आनी शुरू हो जाती है। अगर चंद्र कहीं पर आठ नंबर या फिर खाना नंबर छः नंबर में या बारह नंबर में कहीं पर पहुंच जाता है, तब भी ये बहुत सारी प्रॉब्लम देता है। और अगर हम मंगल की बात करें, देखिए मंगल बद की स्थिति के लिए अगर खाना नंबर चार या खाना नंबर आठ में मंगल है या फिर मंगल पूरी कुंडली में कहीं पर भी मंगल राहु, मंगल बुध या मंगल शुक्र की युति या फिर सूर्य और शुक्र की युति एक साथ हो जाती है, तब मंगल बद हो जाता है। अब इतनी सारी कंडीशंस आपके ऊपर लागू हो रही हैं, तब आपको ये सोने और चांदी का एक साथ बना हुआ चौकोर टुकड़ा पहनना है। अब सोने और चांदी का चौकोर टुकड़ा पहनने की ज़रूरत क्या है ये भी समझिए। सबसे पहले तो हमें देखनी है इसकी आकृति। अगर हम आकृति की बात करें तो चौकोर आकृति यानी कि स्क्वायर आकृति एक मंगल नेक का प्रतीक है, मंगल अच्छे का प्रतीक है। और इसमें जो सोना धातु है, सोना बृहस्पति की धातु है। अगर चंद्र की बात करें तो यहाँ पर चांदी, यानी कि हमने तीनों को एक साथ एक ही शेप में बांध दिया और यहाँ पर हमने सपोर्ट दी मंगल नेक की। अगर हम mangal bad की उपाय की बात करें तब भी उस केस में हमें चांदी का Square Piece चौकोर टुकड़ा अपने पास रखने के लिए बोला जाता है। अगर राहु के मंदे प्रभाव आपके ऊपर आ रहे हैं, शनि के मंदे प्रभाव आपके ऊपर आ रहे हैं, तब भी आपको चांदी का चौकोर टुकड़ा रखने का उपाय बोला जाता है। और अगर मान लीजिए कहीं पर आपकी कुंडली में ऐसी अवस्था है कि आपको गले में चांदी का चौकोर टुकड़ा, जैसे कि राहु खाना नंबर एक में होता है, तब चांदी का चौकोर टुकड़ा पहनने के लिए बात बोली जाती है। गले में चांदी का चौकोर टुकड़ा पहन के रखिए। और कहीं पर आपकी कुंडली में बृहस्पति मंदा है, यानी कि पित्त ऋण की कंडीशन बना रहा है, बृहस्पति को खराबियां पहुंच रही हैं, तो बृहस्पति को सपोर्ट देने के लिए यहाँ पर चौकोर आकृति और साथ में बृहस्पति की धातु सोना, ये सब चीज़ें हमने इकट्ठी करके एक साथ देखिए, अगर हम देखें तो ये आपस में ये जोड़े गए हैं और ये सुनार की कारीगरी होती है कि वो किस तरीके से इनको जोड़े जिनसे कि इसकी आकृति भी ख़राब ना हो और जो सोना और चांदी की एक प्योरिटी है वो भी कहीं से डिस्टर्ब ना हो। ये इस तरह से आकृति बनकर आती है। आप ये अपने गले में चांदी की चेन में पहन सकते हैं, सफ़ेद धागे या पीले धागे या फिर लाल धागे में आप पहन सकते हैं। ये टुकड़ा आपकी कुंडली में बृहस्पति, चंद्र और मंगल के फलों को शुभ करने में बहुत ही सहायक सिद्ध होगा। अगर आपकी कुंडली में खराबियां हैं, देखिए कोई एक भी ग्रह खराब हो जाता है, शुभ ग्रह जो आपकी कैटेगरी के हैं, अगर वो एक भी खराब हो जाता है तो उसको सपोर्ट देने के लिए हमें किसी दूसरे मित्र ग्रह की सपोर्ट देनी पड़ती है। इसीलिए यहाँ पर तीनों को हमने एक ही धातु में बांधकर मंगल नेक की सपोर्ट देकर मंगल, चंद्र और बृहस्पति तीनों को तो इस तरीके से ये उपाय किया जाएगा और आपको शत प्रतिशत लाभ मिलेगा। तो दोस्तों आज की वीडियो आपको कैसी लगी जरूर मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। और जाने से पहले मैं आपको बता दूं कि नीचे सब्सक्राइब का बटन है, लाइक का बटन है, ज़रूर करिए और वीडियोज़ को शेयर करते रहिए। मैं भी आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ, आप भी थोड़ी सी यहाँ पर एक छोटा सा बस काम करिए, वीडियोस को शेयर करिए, लोगों तक जानकारी ज़्यादा से ज़्यादा पहुँचे और लाइक ज़रूर कर दीजिए। तो दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में फिर मिलेंगे, तब तक के लिए अपने सुभाष भाई को आज्ञा दीजिए। नमस्कार।